पर जो सेल्फ केयर के नाम पे तुम घूमते हो ना, लाइक चल यार आते हैं घूम के, तो वो नहीं होना चाहिए। ये जो आठ घंटे का स्लीप है ना, इसमें से एक घंटे का स्लीप आप दोपहर में रखो। Hello everyone, welcome back to Commerce Cabin. School, coaching और कॉपी कंप्लीट करने में इतना टाइम जा रहा है कि सेल्फ स्टडी के लिए टाइम ही नहीं मिल रहा है। और ट्रस्ट मी, इस प्रॉब्लम से सिर्फ आप नहीं, भारत के मोस्टली बच्चे जूझ रहे हैं। एंड you know what, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी time management स्ट्रेटेजी पर जिसके थ्रू आपकी ये सारी प्रॉब्लम जड़ से सॉल्व हो जाएगी। एंड ट्रस्ट मी, मैं आपको ये नहीं बताने वाला कि छह बजे से सात बजे तक ये करो, फिर सात बजे नाश्ता करो, आठ बजे स्कूल जाओ, ये मैं बिल्कुल नहीं बताने वाला, क्योंकि you know what, अगर आप इस तरीके से चलेंगे ना तो फॉलो नहीं होता है, आपको भी ये बात पता है। ओके, तो सबसे पहले आपको अपने दिमाग को शांत करके एक बात सोचनी है कि तीनों सब्जेक्ट में से ऐसा कौन सा एक सब्जेक्ट है जिस पे आप ऑलरेडी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं एंड it feels like कि आप उस पे बाकी सब्जेक्ट से बेटर कर ही लेंगे। होप आपने कोई ना कोई एक सब्जेक्ट तो सोच लिया होगा जिस पे आप अच्छा कर रहे हैं, राइट। अब मैं ऐसा करने इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आपको मंडे टू फ्राइडे देना है बाकी के उन दो सब्जेक्ट को जिन पर आप वीक हैं। और बात रही सैटरडे एंड संडे की, तो सैटरडे और संडे को सिर्फ और सिर्फ वो सब्जेक्ट पढ़ना है जिस पर आप ऑलरेडी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे यार कि हर सब्जेक्ट को हर दिन पढ़ना बहुत जरूरी होता है, पर लिख के ले ले भाई, तो हर दिन पढ़ाई करता होगा और हर दिन तू सिर्फ वही सब्जेक्ट पढ़ता है जिसमें तू अच्छा कर रहा है ऑलरेडी, जो कि वही पढ़ने का तेरा मन करता है, जो सब्जेक्ट पढ़ने का मन नहीं करता वो सब्जेक्ट हम छोड़ देते हैं। तो प्लीज मेक श्योर कि आप टच भी ना करें, मतलब आपको पता है कि भाई मंडे टू फ्राइडे मुझे उस सब्जेक्ट को टच भी नहीं करना है जिसमें मैं ऑलरेडी अच्छा कर रहा हूं, राइट। ओके, तो अब बारी है सेल्फ स्टडी का मुहूर्त निकालने की, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मंडे टू फ्राइडे आपका जो टाइम है ना, जो चौबीस घंटे हैं, वो कुछ इस तरीके से यूटिलाइज होने चाहिए। अब मैं गारंटी से लिख के दे रहा हूं कि भाई नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तभी तो तू ये वीडियो देख रहा है ना। तो अब ये क्यों नहीं हो रहा है, इस पे हम थोड़ा फोकस करते हैं। सी, स्कूल पर छह आवर्स की जगह शायद आठ घंटे जा रहे हैं। अब ये आठ घंटे इसलिए नहीं जा रहे कि स्कूल आठ घंटे का, ये आठ घंटे इसलिए जा रहा है क्योंकि हम कहीं ना कहीं घर से निकलते, फिर कहीं और चलते, फिर स्कूल जाते, फिर कहीं और जाते, फिर घर आते, तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है। तो आपको ये बात को ऑब्जर्व करना है कि स्कूल में अगर आपका छह घंटे लगने चाहिए तो आपको आठ क्यों लग रहा है। तो ये सबके लिए नहीं, जिनको लग रहा है कि यार छह की जगह मैं आठ घंटे सीरियसली लगा रहा हूं, तो आपको इस बात पे दिमाग लगाना होगा, ऑब्जर्व करना होगा एंड ये मेक श्योर करना होगा कि आपको स्कूल में छह घंटे ही लगने चाहिए। जिनका स्कूल सात घंटे का है भाई, तो आप सात घंटे भी लगा सकते हैं, बट तभी जब सात घंटे का हो, राइट। वहीं अगर हम बात करें कोचिंग की, तो भाई इसमें आपको दो घंटे से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि अगर आप दो विषय की भी कोचिंग जाते हैं तो दो घंटे और क्या ही चाहिए, राइट। वहीं अगर मैं बात करूं कि अगर कॉपी कंप्लीट करना आपकी मजबूरी बन चुकी है तो यार एक घंटे तो आपको हर दिन देने ही पड़ते हैं, क्योंकि इतने बैकलॉग्स पड़े हैं कि आपको कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हर दिन कुछ ना कुछ पड़ ही जाता है, तो एक घंटे तो आप कॉपी कंप्लीट करने में लगाएंगे। वहीं अगर मैं बात करूं फैमिली एंड सेल्फ केयर की, तो मेक श्योर इसमें चार घंटे से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। फैमिली में तो आप नहीं देते हो टाइम, I know that, पर जो सेल्फ केयर के नाम पे तुम घूमते हो ना, लाइक चल यार आते हैं घूम के, तो वो नहीं होना चाहिए, प्लीज इस बात का ध्यान रखें। साथ ही साथ मोबाइल भी अगर आप चला रहे हैं तो ये जो चार घंटे हैं, इस चार घंटे के अंदर फैमिली टाइम, सेल्फ केयर और मोबाइल, ये तीनों की तीनों चीजें यहीं पे आ जानी चाहिए, यहीं पे समेट जानी चाहिए, क्योंकि अगर ये इसके बाहर गया तो ट्रस्ट मी बाकी की चीजें की ऐसी तैसी हो जानी है। वहीं अगर मैं बात करूं सोने की, तो यार जिनको स्कूल में छह घंटे का समय है वो आप आठ घंटे सो बिंदास, लेकिन जिनको छह की जगह सात घंटे का स्कूल होता है तो आपको ये आठ को सात करना पड़ेगा, और ट्रस्ट मी सात से आठ घंटे बहुत होते हैं सोने के लिए। वहीं अगर आप ध्यान से देखें तो अगर आप चीजों को इतना इतना समय दे रहे हो ना, लाइक आपने school, coaching, copy complete, family और सोने को अगर इतना टाइम दे दिया है तो अभी भी आपके पास तीन घंटे बच रहे हैं। और आप सोचते हो कि यार कि हाँ मैं इतना ही तो दे रहा हूं, पर तीन घंटे कहीं दिखते ही नहीं है। सीधी बात, नो बकवास, ऐसा ही होता है। लाइक आपको पता है कि टाइम बच रहा है पर टाइम नहीं बच रहा है, क्योंकि आपके मन में ख्याल आता है यार थोड़ा लेट लेता हूं। <laughs> हाँ, तो I know problem हो रही है। अब आपको कैसे इस प्रॉब्लम से निकलना है वो मैं समझाता हूँ। देखो यार, एक बात समझना कि ये जो आठ घंटे का स्लीप है ना, इसमें से एक घंटे का स्लीप आप दोपहर में रखो, राइट। क्योंकि जो आपका लेटने का मन करता है, क्यों करता है? क्योंकि कहीं ना कहीं आप स्कूल में इतने एग्जॉस्ट हो चुके होते हो कि अब चीजें आपके बस में नहीं हो रही होती हैं। तो ध्यान रखो कि रात में आपको छह से सात घंटे सोना है और उसके अलावा एक घंटे की नींद आपको दिन में स्कूल से आने के बाद जरूर पूरी करनी है, ताकि आप फिर कोचिंग, कॉपी कंप्लीट करने के लिए और सेल्फ स्टडी के लिए थोड़ा सा एनर्जेटिक फील करो, right. And the most important thing कि सेल्फ स्टडी के तीन घंटे क्या सफिशिएंट हैं और ये तीन घंटे कहां से चोरी करें। सो, अब मेरी बात सुनो, सबसे पहले काम जो तुम्हें करना है वो है कि तुमको अपने डे को ऑब्जर्व करना है। मैं ये नहीं कह रहा कि अंधा चलो, जैसा मैं बोल रहा हूं वैसे चलो। मैं अगर बोल दूं कि इतने बजे से इतने बजे तक करो तो नहीं होगा, क्योंकि सब लोग नहीं इंप्लीमेंट कर पाएंगे। बट कहीं ना कहीं आप सब अपनी रूटीन को ऑब्जर्व करके ये जरूर पता कर सकते हैं कि अगर मुझे इन चीजों पे इतना टाइम लगाना है तो कहीं ना कहीं मेरे भाई तीन घंटे जरूर निकल कर आएंगे, क्योंकि चौबीस घंटे होते हैं और चौबीस घंटे में से इस तरीके से यूटिलाइज हो रहे हैं। आपको इक्कीस घंटे से ज्यादा इन चीजों पे देना ही नहीं है, राइट। तब जाके ही तीन घंटे आपके सेल्फ स्टडी के निकल पाएंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये जो मैं बात कर रहा हूं मंडे टू फ्राइडे की, आपको एक बात दिमाग में रखना है कि सेल्फ स्टडी के नाम पर जो तीन घंटे आप देने वाले हैं, ये तीन घंटे कुछ इस तरीके से डिवाइड होने चाहिए।
डेढ़ घंटे और डेढ़ घंटे। ध्यान रखो, मैंने अभी आपको एक बात बताया कि मंडे टू फ्राइडे आपको वो दो सब्जेक्ट पढ़ने हैं जो पढ़ने का मन नहीं करता, जिन पर आप अच्छे नहीं हैं। अब सवाल ये आता है कि ये जो डेढ़ घंटे हैं ये कैसे निकलेंगे। देखो भाई, सबसे इंपॉर्टेंट बात, तुम अपने दिन को ऑब्जर्व करो, जहां भी तुम्हें ऐसा लग रहा है कि टाइम है, ध्यान रखो मैं कंटिन्यूस तीन घंटे की बात नहीं कर रहा भाई, कंटिन्यू तीन घंटे किसी को खाली नहीं मिलते। तुम्हें क्या करना है, डेढ़ डेढ़ घंटे के दो स्लॉट ढूंढने पड़ेंगे। एक स्लॉट हो सकता है तुम स्कूल के स्कूल जाने से पहले ढूंढ लो अगर पॉसिबल हो पाए तो अर्ली मॉर्निंग पे, और एक स्लॉट तुम ढूंढ लो लेट नाइट पे, या कैसे भी करके आपको तीन घंटे निकालने हैं। पर मेक श्योर कि ये जो तीन घंटे हैं ये कंटिन्यू ना हो, टुकड़ों में हो, इनके बीच में कम से कम एक से डेढ़ घंटे का गैप होना चाहिए, क्योंकि नहीं होती भाई पढ़ाई तीन घंटे, कौन पढ़ पाता है, मैं नहीं पढ़ पाता, तुम कहां पढ़ लोगे। एनीवेज पढ़ने वाले पढ़ भी लेते हैं। सो, तीन घंटे को दो स्लॉट में आपको ढूंढना है, डेढ़ डेढ़ घंटे के दो स्लॉट। अब ये दो स्लॉट जो है वो जरूर निकलेंगे, आपको अपनी रूटीन को ऑब्जर्व करना है, और वो रूटीन को ऑब्जर्व करते वक्त आपको ये देखना है कि कहां पर मैं फालतू टाइम वेस्ट कर रहा हूं। और the best advice, how to find out these two slots, कुछ नहीं मेरे भाई, मोबाइल खोल, सेटिंग खोल, डिजिटल वेलबींग पे जा, सबसे ज्यादा जो ऐप यूज किया उस पर क्लिक कर, आवरली करके देख ले कि कौन से ऐप पे, जो भी ऐप जो मोस्ट तुम यूज कर रहे हो उस ऐप पे सबसे ज्यादा तुम कब एक्टिव हो, ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि कब तेरे पास स्लॉट खाली है। ठीक है, तो तुझे क्या करना है, बस उस स्लॉट को फिल करना है, डेढ़ डेढ़ घंटे के दो स्लॉट निकालने, सेल्फ स्टडी झक मार के होगी। एंड ट्रस्ट मी भाई, एक बात तुम्हें समझनी पड़ेगी कि गम के दर्द से भारी कुछ नहीं होता। ये डिसिप्लिन का दर्द जो होगा एक दो दिन फील होगा, उसके बाद सब नॉर्मल हो जाएगा, पर कहीं ना कहीं ये ना करने का जो गम होगा ना, मार डालेगा इधर से। और झूठ नहीं, कहीं ना कहीं हम ये जो ऊपर की चीजें हैं इस पे इतना टाइम वेस्ट कर देते हैं कि नीचे वाली सबसे आखिरी वाली चीज के लिए टाइम नहीं मिल पाता है। तो मेक श्योर यार कि तू अगर इधर उधर घूम रहा है, लाइक टाइम पास कर रहा है, you know very well. अच्छा, वो एक कोई स्टडी होती है, फ्योल या टेलर की है, कोई मोशन स्टडी कहते हैं, कि जिसमें जो लेबर्स रहते हैं उनके मोशन को आपको आ, देखना है कि कब वो अननेसेसरी मूवमेंट कर रहे हैं। तो तुझे भी अपने अननेसेसरी मूवमेंट को ऑब्जर्व करना पड़ेगा ना, तब तो पता चलेगा कि कब तेरे पास ऐसा समय है जो समय होके भी समय नहीं है। ठीक है, और तभी तो तू समय को अपने अनुरूप कर पाएगा। सो होप गाइस वीडियो को पसंद आया होगा। अगर वीडियो को पसंद आया तो let's give a thumbs up and don't forget to share this video with those lazy friends जो कि ये तीन घंटे नहीं निकाल पा रहे हैं। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। Till then bye bye, see you soon in the next cabin.